36 गण में शहीद हुए जवानों के शत विशत अजले शरीर के टुकडे, रेत के टीलों से उपर जाती लाशों के धेर और कश्मीर की खून से सिनी लाल रंकी सडकों के द्रश्य सामने आते हैं। उस पर मेरे पतिपक्षी महोदय का कहना ये कि मानवा दिकारों के अनुपानला करते हुए देश से उगरबाद और आतंग बाद को समात किया जा सकता है। कि ले लूँ महोदय आज इन मानवा दिकारों के कारण इन आतंग्यों के बंगलों की आकाओं की नाखवनी हसती है। और शहीद हुए हमारे जवानों के आंगन की तुलसी रोती है। युद्धों के परिणाम बदल दिये गए हैं। परन्तु आज मानवा दिकारों के कारण हमारे देश के जवान इस कदर बंधे हुए हैं कि अपनी डूटी पर खड़े होकर भी वो आज पहल करने से डलते हैं। क्योंकि महोदे भविश्य में उन्हें कट घरे में खड़े होने का दर सता रहा होता है। वो ये जानते हैं कि चाहिए एक उगरवादी की राइफल से निकलने वाली गोली को ये तैकर ना पड़े या ना पड़े कि वो किसे लगेगी। लेकिन हमारी राइफल से निकलने वाली हर गोली को ये निर्णे लेना पड़ता है कि चाहिए वो किसी निर्दोश को लगे या ना लगे परंतु किसी निर्दोश को नहीं लगनी चाहिए। यदि ऐसा हुआ तो ना तो ये समाज हमें छोड़ेगा नहीं तिल का तार बनाने वाली ये मीडिया हमें छोड़ेगी। इन आतंकवादियों इन पत्थरवाजों से डरता है क्योंकि वो जानता है कि उसकी राइफल से निकलने वाली गोली अगर टार गेट को हिट नहीं भी करेगी तो अभी चार सो मिटर तक जाएगी और यदि इस बीच वो किसी निर्दोश को लग गई तो महोदय हमें अपनी नौकरी को बचाने की खातिर एक जवान आज यह सोचता है कि चाहे साप मरे या ना मरे परंतु लाठी नहीं तूटनी चाहिए क्योंकि आज हमारे देश के हाला कुछ ऐसे हो गए हैं कि चिरागों को हवाओं में उच्छाला जा रहा है हवाओं पर भी रोब डालो जा रहा है अरे हम ही तो बुनियाद हैं अंत्रिक सुरक्षा की और आज हमें ही नौकरी से निकाला जा रहा है महोदे जब पुलवाम हमी 44 जवान सहीद हुए 36 गर में 76 जवान सहीद हुए तो कोई भी मानवादिकार की दुहाई देने वाला हमारे पक्स में आकर खड़ा नहीं क्या कहा था उस देश द्रोही ने कि तुम एक अफजल को मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा तो मैं भारत की बेटी अपनी भारती सेना की तरफ से आज ये ऐलान करती हूँ कि उस घर में घुसकर मारेंगे जिस घर से अफजल निकलेगा वो कोख नहीं पलने देंगे जिस कोक से अफजल निकलेगा उठो देश के वीर जवानों तुम सिंग बन कर दहार दो और एक तिरंगा जंडा उसके नहीया के सीने में गार दो महोद है अंत में अपनी वानी को विराम की और ले जाते हुए मैं सर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि मुझे अफसोस है अपने देश की नहीं प्रकर्या पर जहां आज भी रात के बारा बजे अजमल कसाफ जैसे आतंकी के लिए सरवोच नियाले के दरवाजी खोल दिये जाते हैं ऐसे देश से मानवादिकारों के अनपाहला करते हुए आतंकबाद और उग्रवाज से कभी नहीं निप्टा जा सकता मानवादिकार के नाम की दुहाईयं देने वालों सीमा पर लड़ा नहीं जाता चर्कों से शालों के आगे रामायर पढ़ी नहीं जाती सीमा पर गोल झालों के एलों už स काम करते हुए झालों से करिस लें डामाद़ों आत। глड़ा है